हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग? सब लोग अच्छे हो ना? चलो बहुत अच्छी बात है। तो आज हम लोग कौन सा practice set करेंगे? तो यहाँ पर हम लोग करने वाले हैं practice set number 23, ठीक है। तो practice set के क्वेश्चंस देखने के पहले आप लोगों से कुछ पूछना चाहती हूँ। जैसे कि मैंने ना आपको दो नंबर्स दिए, और यहाँ पे टू और यहाँ पर नाइन, ठीक है। मैंने बोला कि टू और नाइन के बीच के मुझे नेचुरल नंबर्स बताइए। क्या बोला है मैंने? नेचुरल नंबर्स आपसे पूछे हैं, ठीक है। तो नेचुरल नंबर क्या होता है आप जानते ही हैं। जैसे कि नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होता है और पूरा इन्फिनिटी तक जो नंबर्स आएँगे वो सभी नेचुरल नंबर्स होते हैं, ठीक है। यानी टू के आगे क्या आएगा बच्चों? थ्री आएगा। देखो टू के आगे थ्री आएगा, फिर फोर, फिर फाइव, सिक्स, सेवन, एट और तब जाके क्या आएगा? नाइन, ठीक है। तो देखो दो और नौ के बीच में कितने नेचुरल नंबर्स हैं? देखो हमने यहाँ पे लिख दिया तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ये सभी क्या है? दो और आ, मतलब दो और नौ के बीच के नेचुरल नंबर्स है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं rational numbers की। नेचुरल नंबर तो आसान था, हमें पता था नेचुरल नंबर के बारे में। अब अगर आपसे ये rational नंबर पूछा जाए कि rational numbers बताइए, जैसे कि हमने दो नंबर मतलब आपको दिए गए हैं, सपोज करो चलो यही ले लेते हैं ना, टू अपॉन सेवन, एक तो है आपका टू अपॉन सेवन, दूसरा है बच्चों सिक्स अपॉन सेवन, ठीक है। अब आपको करना क्या है कि इन दोनों नंबर्स के बीच के ना rational numbers बताने हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, चलो पहले ना मैं आपको नंबर लाइन बना करके बताती हूँ। देखो बच्चों ये मैंने नंबर लाइन बना दिया, ठीक है। तो सपोज करो कि यहाँ पर क्या है टू अपॉन सेवन और इस पॉइंट पे क्या है बच्चों सिक्स अपॉन सेवन, ठीक है। तो ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे हर एक पॉइंट पे मतलब हर एक पॉइंट पे अगर मैं एकदम पास पास लूँ, ठीक है, तो यहाँ पे कोई ना कोई तो नंबर आएगा ही, ठीक है। यानी अगर हम छोटे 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 पॉइंट्स लेते जाएँगे तो यहाँ पे कोई ना कोई rational नंबर आते ही जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक rational नंबर आएगा, फिर यहाँ पे आएगा, फिर यहाँ पे आएगा, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ तक में बहुत सारे rational numbers आएँगे, ठीक है। यानी मेरे कहने का मतलब क्या है कि अगर आपको दो rational numbers दिए गए हैं तो उन दोनों rational numbers के बीच में ना असंख्य यानी कि इन्यूमरेबल rational numbers होते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, ये जो लिखा हुआ है इन्यूमरेबल, इसका मतलब होता है असंख्य। अगर मैं हिंदी में इसकी बात करूं तो असंख्य होता है, यानी जिसको आप काउंट नहीं कर सकते, मतलब बहुत सारे rational numbers आते हैं किसी भी दो rational numbers के बीच में, ठीक है। तो जब भी हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आपको इस तरीके से नहीं करना, मैं आपको आसान तरीका बताऊंगी जिसकी मदद से हम लोग यहाँ पे दिए गए क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। बस आपको ये आ, मतलब बेसिक मतलब ये बेसिक कंसेप्ट था, मैंने सोचा आपको बताना चाहिए, इसके लिए मैंने आप लोगों को बताया, ठीक है। बाकी क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम पे आपको ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं करना। चलो देखते हैं क्वेश्चंस को। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या लिखा है कि write three rational numbers that lie between the two given numbers, यानी कि यहाँ पे दो नंबर्स दिए गए हैं तो उनके बीच के हमें तीन rational numbers बताने हैं। कितने? तीन, ठीक है। तो पहला तो आपका ये रहा टू अपॉन सेवन और सिक्स अपॉन सेवन। तो कैसे करना है इसको सॉल्व, एक आप देख लो, बाकी आपको समझ में आ जाएगा। टू अपॉन सेवन और सिक्स अपॉन सेवन, ये हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखो बच्चों, अगर आपके डिनोमिनेटर सेम रहेंगे ना दोनों ही फ्रैक्शंस के, तब तो आपका क्वेश्चन एकदम आसान, आपको ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो न्यूमरेटर तो टू है, लेकिन डिनोमिनेटर क्या है सेवन, और इसमें देखिएगा न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर क्या है बच्चों सेवन, यानी कि डिनोमिनेटर सेम है, ठीक है। तो हमारा काम और भी आसान हो गया। देखो हम यहाँ पे लिखते हैं कि we know that, देखो हमें एक बात तो पता है, क्या पता है, देखो जैसे कि यहाँ पर क्या है बच्चों टू है ना, तो टू से बड़ा क्या होता है, टू से बड़ा होगा थ्री, थ्री से बड़ा क्या होगा फोर, फोर से बड़ा होगा फाइव, और फाइव से बड़ा क्या होगा बच्चों सिक्स होगा, है ना। ये बात तो आप जानते ही हो। देखो इसका मुंह जिसकी तरफ होता है पता है ना, मतलब इसका मुंह जिसकी तरफ खुला रहेगा वो नंबर बड़ा होता है। तो देखो फाइव छोटा है और सिक्स बड़ा है, मुझे कैसे पता चला, तो देखो मैंने इसका साइन कैसे लगाया ऐसे, यानी इसका मुंह किधर खुला है सिक्स की तरफ, ठीक है। उसी तरीके से मैंने ये लिख दिया है ना। अब यहाँ पे आपके पास नंबर क्या थे, टू अपॉन सेवन था और सिक्स अपॉन सेवन था। तो नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करोगे, यहाँ पे जो है ना हर जगह क्या लिख दोगे, सेवन सेवन करके लिख दोगे। देखो जैसे कि टू अपॉन सेवन लिख दो, फिर यहाँ पे थ्री के नीचे भी सेवन लिखना, फोर के नीचे भी सेवन लिखिएगा, और ये फाइव के नीचे भी सेवन लिखिएगा, और सिक्स के नीचे भी आपको क्या लिखना है बच्चों, सेवन ही लिखना है, ठीक है। तो देखो ये रहा आपका ये फर्स्ट वाला नंबर और ये रहा आपका लास्ट नंबर। हमें क्या करना है, इनके बीच के तीन rational numbers बताने हैं ना। तो देखो यहाँ पे ये तीन rational numbers आपको दिखाई दे रहे हैं, तो बस इन्हीं को उठाइए और ये आंसर में करके लिख दीजिए, बस इतना ही करना था, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि hence the three rational numbers, the three rational numbers between two upon seven and six upon seven are, तो कौन कौन से rational numbers आएंगे बच्चों, थ्री अपॉन सेवन लिख दीजिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद क्या लिखोगे, फोर अपॉन सेवन और तीसरा फाइव अपॉन सेवन, ठीक है। समझ गए ना, ये तीनों नंबर्स को हमने उठाया और यहाँ पे ला करके लिख दिया। इस तरीके से आपका पहला सब क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, ठीक है। चलो अब हम लोग बात करेंगे सेकेंड सब क्वेश्चन की, लेकिन उससे पहले मुझे इसे मिटाना पड़ेगा। चलिए देखते हैं अगला सवाल हमारा क्या है। तो देखो बच्चों यहाँ पे दो नंबर्स दिए गए हैं, फोर अपॉन फाइव दिया है और टू अपॉन थ्री दिया है। तो मैं यहाँ पे लिखती हूँ सेकेंड वन, ठीक। अब इसको ज़रा ध्यान से देखो, यहाँ पर ना जो आपके डिनोमिनेटर्स हैं बच्चों वो सेम नहीं है। देखो इसमें डिनोमिनेटर सेम था तो हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी, लेकिन यहाँ पे आपको करना पड़ेगा। क्या करना होगा, सबसे पहले तो डिनोमिनेटर को सेम करो और तब जाके आप इस तरीके से करके अपना आंसर निकाल सकते हो, ठीक है। तो चलो फिर देखते हैं, यहाँ पे हम लिखेंगे सॉल्यूशन। उसके बाद से दो नंबर्स कौन कौन से हैं, four upon five and two upon three, ठीक है। यही दोनों नंबर्स हैं ना, जी हाँ।
तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, दोनों के डिनोमिनेटर्स को सेम करना होगा। तो देखो यहाँ पर हम डिनोमिनेटर को सेम कैसे कर सकते हैं, देखिए बच्चों हम लोग क्या करेंगे ना, अगर मैं इसमें किससे मल्टीप्लाई कर दूँ, अगर मैं इसमें मल्टीप्लाई कर दूँ सिक्स से और यहाँ पर मैं मल्टीप्लाई कर दूँ किससे, टेन से, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, और यहाँ पे देखो थ्री टेन सा क्या हो जाएगा बच्चों, थर्टी हो जाएगा, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे देखिएगा, ये पहला वाला फ्रैक्शन लिखते हैं फोर अपॉन फाइव, जिसमें हम लोग मल्टीप्लाई करने वाले हैं सिक्स से। तो यहाँ पे लिखते हैं four into five into six से मल्टीप्लाई करेंगे ना, अगर नीचे किया तो ऊपर भी करो, फोर सिक्स क्या होता है बच्चों, ट्वेंटी फोर, और यहाँ पे आ जाएगा थर्टी, बराबर। तो ये वाले फ्रैक्शन को हमने इस तरीके से लिख दिया। फिर ये दूसरा वाला फ्रैक्शन ले लेते हैं, क्या है, टू अपॉन थ्री। तो चलो इसको भी कन्वर्ट करते हैं। तो इसमें हमें किससे मल्टीप्लाई करना होगा, बताया था ना, टेन से मल्टीप्लाई करना होगा। तो चलो ऊपर किया, मतलब नीचे किया तो ऊपर भी करो, टू टेन ज़ा ट्वेंटी और थ्री टेन ज़ा थर्टी, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमने दोनों के जो डिनोमिनेटर्स हैं उनको सेम कर दिया है। अब इन दोनों में से बड़ा नंबर कौन सा है और छोटा नंबर कौन सा है बच्चों देख लीजिएगा। तो देखो ये है छोटा नंबर, ये है बड़ा, है ना। तो छोटे वाले को पहले लिख देते हैं। तो यहाँ पे लिखा मैंने ट्वेंटी, यहाँ पे लिखेंगे पहले तो कि we know that, we know that, हमें एक बात पता है, क्या पता है ध्यान से समझ लीजिए पहले तो। देखिए यहाँ पे क्या है बच्चों, ट्वेंटी है ना, और इधर क्या है ट्वेंटी फोर। तो ट्वेंटी से बड़ा कौन सा नंबर होगा, ट्वेंटी टू होगा, ट्वेंटी वन होगा। फिर इससे बड़ा क्या होगा, ट्वेंटी टू, और इससे बड़ा क्या होगा बच्चों, ट्वेंटी थ्री, और इससे बड़ा क्या होगा, ट्वेंटी फोर। इतना तो आप लोग जानते ही हैं, ठीक। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे देखिएगा, यहाँ पे डिनोमिनेटर में क्या है थर्टी, यानी हर एक के अपॉन में हम लोग थर्टी लिख देंगे। देखो इस तरीके से ट्वेंटी अपॉन थर्टी, फिर इधर क्या आएगा ट्वेंटी वन अपॉन थर्टी, यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी टू अपॉन थर्टी, फिर ट्वेंटी थ्री अपॉन थर्टी और लास्ट में आ गया ट्वेंटी फोर अपॉन थर्टी, ठीक। अब एक और बात सुन लीजिए, ये जो ट्वेंटी अपॉन थर्टी है ना, ये कहाँ से आया था, यहाँ से आया था, बराबर। तो इसके प्लेस पे हम लोग क्या लिख सकते हैं बच्चों, टू अपॉन थ्री लिख सकते हैं ना। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे लिख दिया टू अपॉन थ्री, फिर ये सारे नंबर्स को लिख लो twenty, twenty one upon thirty, twenty two upon thirty, फिर ट्वेंटी थ्री अपॉन थर्टी, और फिर यहाँ पे लास्ट में देखो ये जो ट्वेंटी फोर अपॉन थर्टी है ना, ये कहाँ से आया, ये वाले नंबर से आया, इसी नंबर की मदद से हमने ये पाया है ना। तो अभी इसके प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं बच्चों, ये लिख सकते हैं, क्योंकि दोनों का मीनिंग क्या है, सेम है, ठीक है। तो इसके प्लेस पे हम लोग क्या लिख देंगे, फोर अपॉन फाइव करके लिख देंगे, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, दो नंबर्स कौन कौन से दिए गए थे, टू अपॉन थ्री और दूसरा नंबर क्या था, फोर अपॉन फाइव, ठीक है। तो देखो इन दोनों नंबर्स के बीच में जो ये rational numbers आए हैं, यही तो हमें बताना था ना। तो ये तीनों rational numbers को हम उठाते हैं और लिख देते हैं। क्या लिखेंगे देखिएगा, यहाँ पे हम लिखेंगे कि hence the three rational numbers, three rational numbers बिटवीन कौन कौन से नंबर्स थे? Two upon three and four upon five are कौन कौन से नंबर्स हैं? आप लोग देख लो, ये तीनों को उठाओ, लिख दो ट्वेंटी वन अपॉन थर्टी और दूसरा ट्वेंटी टू अपॉन थर्टी और तीसरा ट्वेंटी थ्री अपॉन थर्टी ठीक? यस तो ये हो गया बच्चों आपका फाइनल आंसर आप लोग देख सकते हो। सेकेंड सब क्वेश्चन भी हमने कंप्लीट कर लिया, ये पहला है, ये दूसरा है। थर्ड सब क्वेश्चन देख लीजिए बच्चों, यहाँ पे कौन कौन से नंबर्स दिए गए हैं तो माइनस टू अपॉन थ्री दिया है, उसके बाद से क्या है फोर अपॉन फाइव ठीक है? तो चलो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, यहाँ पे लिखेंगे सॉल्यूशन। क्वेश्चन क्या है देखिएगा, minus two upon three and four upon five, ठीक? अब इनके बीच के हमें तीन rational numbers बताने हैं। तो मैंने आपको क्या सिखाया था कि सबसे पहले क्या करना होता है, जो डिनोमिनेटर है ना उन्हें सेम करना होता है, ठीक है? तो यहाँ पर देखिएगा डिनोमिनेटर में क्या है थ्री, यहाँ पर क्या है फाइव। तो सोचिए हम लोग डिनोमिनेटर्स को कैसे सेम कर सकते हैं। तो देखो बच्चों एक सिंपल सी बात, अगर मैं चाहूँ तो इसमें फाइव से मल्टीप्लाई करके फिफ्टीन ला सकती हूँ और यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई करके फिफ्टीन ला सकते हैं, है ना? तो हम लोग यही काम करने वाले हैं। पहले हम लोग ये फर्स्ट वाला फ्रैक्शन लिखते हैं माइनस टू अपॉन फाइव, इसमें हम मल्टीप्लाई करेंगे किससे, एक minute, minus two upon three है ना, yes minus two upon three. तो इसमें हम लोग मल्टीप्लाई करने वाले हैं फाइव से। तो देखिएगा हम क्या लिखेंगे, minus two upon three into five और यहाँ पे आ जाएगा इंटू फाइव, ठीक। चलो टू फाइव से क्या हो जाएगा बच्चों टेन, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा माइनस टेन और थ्री फाइव से क्या होता है बच्चों फिफ्टीन, यहाँ पे हम लिख देंगे फिफ्टीन, ठीक है। तो क्या आया माइनस टेन अपॉन फिफ्टीन। उसके बाद से दूसरा नंबर क्या है देख लीजिएगा यहाँ पर फोर अपॉन फाइव, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया फोर अपॉन फाइव, ठीक। अब इसमें हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री से, मैंने आपको बताया था ना तभी तो फिफ्टीन हो पाएगा। फोर थ्री से क्या होता है बच्चों ट्वेल्व और फाइव थ्री से क्या होता है फिफ्टीन, ठीक है। तो ये देखिए दोनों ही नंबर्स हमने लिख दिए हैं। अब हमें क्या करना होगा, तो एक बात तो हम जानते हैं, यहाँ पे हम लिखेंगे we know that, यानी इनके बीच के अभी हम नंबर्स लिखेंगे, है ना। तो देखिएगा इनके बीच में बहुत सारे नंबर्स आएंगे। पहला नंबर मतलब यहाँ पे क्या है माइनस टेन अपॉन फिफ्टीन है ना, और फिर यहाँ पे क्या है प्लस ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिखा माइनस टेन, देखो माइनस टेन से बड़ा क्या होगा बच्चों माइनस नाइन होगा, फिर इससे बड़ा क्या होगा माइनस एट। आप लोग को पता है ना मैं ये बड़ा कैसे लिख रही हूँ, देखो जैसे कि अगर मैंने ये नंबर लाइन बनाया है ना, तो नंबर लाइन में आप लोग जानते हो ना, अगर हम आगे गए तो सारे हमें पॉजिटिव नंबर्स मिलते हैं और अगर हम पीछे गए तो हमें उससे छोटे नंबर्स मिलते जाते हैं, ठीक है। जैसे सपोज करो यहाँ पे जीरो है तो इसके पीछे गए तो माइनस वन मिलेगा, इसके पीछे गए तो माइनस टू मिलेगा, इसके पीछे गए तो माइनस थ्री मिलेगा, है ना। तो देखिएगा बच्चों यहाँ पर मैं क्या लिख रही थी कि जैसे यहाँ पे देख लो माइनस थ्री लिखा और माइनस टू लिखा, बताइए इन दोनों नंबर्स में से कौन सा नंबर यहाँ पे बड़ा होगा। तो देखो जब मतलब जब मैं ये माइनस थ्री के आगे जाऊँगी तब मुझे क्या मिलेगा, माइनस टू मिलेगा, है ना। यानी कि ये नंबर बड़ा है और ये क्या है बच्चों, छोटा है, ठीक है। देखो निगेटिव में उल्टा होता है, जो नंबर आपको छोटा दिख रहा है ना, मतलब जो नंबर आपको बड़ा दिख रहा है वो छोटा होता है, ठीक है, समझ पाएगी नहीं। मतलब यहाँ पे ये वाला नंबर बड़ा होगा, ये छोटा होगा। तो सेम चीज़ मैं यहाँ पे कर रही हूँ, देखो माइनस टेन से बड़ा माइनस नाइन होगा, इससे बड़ा माइनस एट होगा, ठीक है, फिर इससे बड़ा क्या होगा, माइनस सेवन। इसी तरीके से हम पूरा कहाँ तक जाएंगे, ये ट्वेल्व तक जाएंगे, ठीक है। बताती हूँ आपको, देखते जाओ। यस, कहाँ तक जाएंगे, पूरा ये ट्वेल्व तक। तो माइनस सेवन आएगा, फिर क्या आएगा, माइनस सिक्स। इसी तरीके से ये जाते जाएगा। चलो ऐसे डॉट डॉट कर देते हैं, और यहाँ पे फाइनली हमें क्या मिलेगा, ट्वेल्व मिलेगा, ठीक है। समझ पाएगी नहीं। अभी हम क्या करने वाले हैं, देखिएगा, इन सभी के डिनोमिनेटर में हम लोग फिफ्टीन लगा देंगे, क्योंकि फिफ्टीन है ना डिनोमिनेटर में। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, minus ten upon fifteen which is greater than minus nine upon fifteen, फिर minus eight upon fifteen, right, फिर माइनस सेवन अपॉन फिफ्टीन। इसी तरीके से ये बढ़ता जाएगा, माइनस सिक्स अपॉन फिफ्टीन, और ये कहाँ तक जाएगा बच्चों, तो ये जाएगा पूरा बारह तक, ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन, ठीक है। ये मत लगाओ, ठीक। पूरा लिखने के मतलब अगर आप चाहो तो यहाँ पे पूरा लिखो, फाइव लिखोगे, फिर minus four, minus two, minus minus one, फिर जीरो, इसी तरीके से ये पूरा कहाँ तक जाएगा, ट्वेल्व तक जाएगा। तो आपको उतना नहीं लिखना है, आपको बस तीन ही बताने हैं ना, तो तीन ही लिखो ना, उतना सारा क्यों लिखोगे, ठीक है। अब ध्यान से देख लीजिए बच्चों, ये जो माइनस टेन अपॉन फिफ्टीन है ना, इसका मतलब क्या हुआ, माइनस टू अपॉन थ्री, यानी इसके प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, माइनस टू अपॉन थ्री लिख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो है वो तो लिखना ही है, minus nine upon fifteen which is greater than minus eight upon fifteen which is greater than minus seven upon fifteen, ठीक है, ग्रेटर देन माइनस ये और ये ग्रेटर देन यहाँ पे देख लीजिए ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन, ठीक है। तो देखिए ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन के प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं बच्चों, देखो ये कहाँ से आया, ये यहाँ से आया ना, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया फोर अपॉन फाइव, ठीक है। तो देखो माइनस टू अपॉन थ्री और फोर अपॉन फाइव के बीच के हमें तीन rational numbers बताने थे ना, तो इसमें से कोई भी तीन उठाइए और ला करके लिख दीजिए, ठीक है। तो लास्ट में आंसर हम कैसे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे कि hence the three rational numbers rational numbers between minus two upon three and four upon five are, कौन कौन से लिखने हैं, तो यही तीनों लाइन से लिख दिया जाए। तो देखिएगा माइनस नाइन अपॉन फिफ्टीन लिख देते हैं, इसका आंसर कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अगर आप चाहो तो प्लस वाले भी नंबर्स उठा करके लिख सकते हो, ठीक है। तो अभी तो मैं प्लस वाले नहीं उठा रही हूँ, जो है मैं मैंने वही लिख दिया, ठीक, यस। तो इस तरीके से थर्ड सब क्वेश्चन यहाँ पे होता है कंप्लीट। अब बारी है फोर्थ क्वेश्चन की, चलिए फोर्थ वन भी देख लेते हैं।
तो देखिएगा चौथा यहाँ पर क्या है, सेवन अपॉन नाइन और माइनस फाइव अपॉन नाइन, ठीक है। यस, चलो देख लेते हैं, और माइनस फाइव अपॉन नाइन, ठीक। इनके बीच के हमें क्या बताने हैं बच्चों, तीन rational numbers बताने हैं। तो चलो फिर इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। सेवन अपॉन नाइन आ गया और यहाँ पे आ गया माइनस फाइव अपॉन नाइन, ठीक। ये दो नंबर्स हमको दिए गए हैं। तो क्या किया जाए, देखो बच्चों यहाँ पे डिनोमिनेटर तो दोनों का सेम है, सेम है ना, तो फिर यहाँ पे हमें डिनोमिनेटर सेम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्टली हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पे क्या है, माइनस फाइव है ना, यहाँ पे हम लिखते हैं कि we know that, यहाँ पे मैंने नहीं लिखा था, हाँ लिखा था, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखेंगे, we know that. हम लोग एक बात जानते हैं ना, क्या जानते हैं, देखो ये जो माइनस फाइव है ये सबसे छोटा है, ठीक। फिर इससे बड़ा क्या होगा, माइनस फोर होगा, इससे बड़ा क्या होगा, माइनस थ्री होगा, इससे बड़ा क्या होगा बच्चों, माइनस टू। इसी तरीके से ये आगे बढ़ता जाएगा और ये कहाँ तक जाएगा, चलो पूरा ही लिख देती हूँ। इससे बड़ा होगा माइनस वन, फिर इससे बड़ा होगा जीरो, फिर इससे बड़ा क्या होगा प्लस वन, फिर उसके बाद टू, फिर उसके बाद यहाँ पे देखो इसके आगे का मैं लिख रही हूँ थ्री, फिर इससे बड़ा होगा फोर और इससे बड़ा होगा फाइव, ठीक है। कहाँ तक है, सेवन तक है। इससे बड़ा होगा सिक्स और फिर यहाँ पे आ जाएगा बच्चों फाइनली आपका सेवन जो यहाँ पे दिया गया था, ठीक है। इस तरीके से होगा। फिर हम लोग क्या करने वाले हैं, देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर में क्या है, नाइन, यानी हर एक के डिनोमिनेटर में हम लोग नाइन लिखने वाले हैं। तो देखिएगा यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, minus five upon nine which is greater than, which is less than, ये लेस देन है, मैं तब से ग्रेटर देन बोल रही थी, ये लेस देन है। माइनस फाइव अपॉन नाइन जो है वो छोटा है माइनस फोर अपॉन नाइन से, ठीक है। ये छोटा है माइनस थ्री अपॉन फाइव से, ठीक है। इसी तरीके से ये आगे बढ़ता जाएगा, कहाँ तक जाएगा, पूरा यहाँ तक आएगा, ठीक है। तो पूरा ही लिखूँ ना, चलो पूरा ही लिख देते हैं। ये फाइव कहाँ से आया, नाइन आएगा ना यहाँ पे, ठीक। फिर माइनस वन अपॉन नाइन, फिर यहाँ पे ज़ीरो अपॉन नाइन आएगा, फिर one upon nine which is less than, यहाँ पे देखो आगे का टू अपॉन नाइन, ये लेस देन होगा थ्री अपॉन नाइन से, फिर ये फोर अपॉन नाइन, फिर five upon nine, six upon nine और यहाँ पे आ गया सेवन अपॉन नाइन, ठीक है। तो देखो बच्चों स्टार्टिंग वाला नंबर हमारा ये है और लास्ट वाला नंबर ये है, ठीक है। इन दोनों नंबर्स के बीच के हमें तीन rational numbers बताने हैं। तो देखो इनके बीच में कई सारे rational numbers आए हैं, तो इन तीनों में से मतलब इसमें से कोई भी तीन उठाइए और लिख दीजिए, आपकी मर्जी, चाहो तो ये तीन ले लो या फिर इसमें से कोई भी, मतलब कोई भी तीन नंबर आपको लिखने हैं, आप कहीं से भी उठा करके लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि hence the three rational numbers numbers between Minus five upon nine and seven upon nine. देखो बच्चों, ये छोटा था, ये बड़ा था, मुझे कैसे समझ में आया? तो माइनस वाला नंबर छोटा होता है और प्लस वाला नंबर बड़ा होता है। इसके लिए देखो माइनस को मैंने इधर लिखा, बाद में मैंने वो प्लस वाले को लिखा, ठीक है। तो देखिए तीन नंबर्स यहाँ से उठाइए, तो कौन कौन से लिए जाएँ? चलो एक ये ले लेते हैं, माइनस वन अपॉन नाइन ले लेते हैं, ठीक है, और फिर ये ले लेते हैं, और ये देखो माइनस नहीं, माइनस नहीं, टू अपॉन नाइन ले लेते हैं, और तीसरा थ्री अपॉन नाइन हम ले लेते हैं, ठीक है। यस, तो ये हो गया बच्चों आपका फाइनल आंसर, आप देख सकते हो। ये है थर्ड, ये है फोर्थ, है ना। पहले आप ये देख लो, फिर और भी क्वेश्चन है वो भी मैं आप लोग को बताती हूँ। देखिएगा बच्चों, ये रहा आपका फिफ्थ सब क्वेश्चन। यहाँ पे दो नंबर्स दिए गए हैं, कौन कौन से? एक तो है माइनस थ्री अपॉन फोर और दूसरा आपका है प्लस फाइव अपॉन फोर, ठीक है। यस, तो यहाँ पर डिनोमिनेटर सेम है, यानी हमें डिनोमिनेटर सेम करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली हम यहाँ पे लिख सकते हैं। क्या लिखेंगे देखिएगा, we know that, हमें एक बात पता है, क्या पता है कि सबसे छोटा यहाँ पे क्या है, माइनस थ्री है ना। इससे बड़ा क्या होगा बच्चों, माइनस टू होगा, फिर इससे बड़ा माइनस वन होगा, इससे बड़ा क्या होगा बोलो जल्दी से, ज़ीरो, फिर इससे बड़ा वन होगा, वन से बड़ा टू, और टू से बड़ा क्या होगा, थ्री होगा। देखो मैंने यहाँ पे और यहाँ पे लिखती हूँ थ्री, इससे बड़ा क्या होगा फोर, और फिर यहाँ पे लास्ट में आ जाएगा फाइव, यहीं पे आकर के रुक जाइए, ठीक है। फिर देखिएगा डिनोमिनेटर में क्या है, फोर है ना, तो हम लोग एक काम करते हैं, सभी के डिनोमिनेटर में फोर लिख देते हैं, ठीक है। तो देखो इसी को हम कैसे लिख सकते हैं, three upon four which is less than minus two upon four, फिर less than minus one upon four, फिर यहाँ पे ज़ीरो अपॉन फोर आएगा, फिर क्या आएगा वन अपॉन फोर, फिर ये टू अपॉन फोर, फिर उसके बाद यहाँ पे आगे देख लीजिएगा थ्री अपॉन फोर हम लिखेंगे, three upon four less than four upon four less than five upon four, ठीक है। तो हमें इसके और इसके बीच के rational numbers बताने थे ना, कोई भी तीन, तो देखो इतने सारे नंबर्स हैं, इसमें से कोई भी तीन rational नंबर उठाइए और लिख दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे बच्चों, यहाँ पे लिखेंगे कि hence the three rational numbers between the three rational numbers between कौन कौन से नंबर्स हैं, तो minus three upon four and five upon four are, कौन कौन से नंबर्स हैं, इसमें से तीन उठाइए। तो चलिए एक हम ये ले लेते हैं माइनस वन अपॉन फोर, दूसरा क्या लिया जाए बोलो जल्दी से, ये ले लेते हैं थ्री अपॉन फोर या फिर टू अपॉन फोर, चलो टू अपॉन फोर ले लिया, फिर ये थ्री अपॉन फोर ले लेते हैं, ठीक, यस। तो इस तरीके से फिफ्थ सब क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। अब बारी है सिक्स्थ वाले क्वेश्चन की, चलो देख लेते हैं। तो इसमें दिया है सेवन अपॉन एट और माइनस फाइव अपॉन थ्री, ठीक है।
Minus five upon three, ठीक, यस। तो देखो बच्चों यहाँ पे जो हमारे डिनोमिनेटर्स हैं ना वो सेम तो नहीं है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, डिनोमिनेटर्स को सेम करना पड़ेगा। तो कैसे हम कर सकते हैं, सोचिए। यहाँ पे क्या है एट, यहाँ पे है थ्री, तो सोचिए कोई ऐसा नंबर जो दोनों में आए, दोनों के टेबल में आ जाए, थ्री और एट के। तो देखो अगर मैं यहाँ पर ना इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करो और इसमें एट से मल्टीप्लाई करो तो काम हो सकता है। कैसे, एट थ्री से क्या होता है बच्चों, ट्वेंटी फोर होता है, और फिर थ्री एट से क्या होता है, ट्वेंटी फोर होता है ना। तो हम क्या करेंगे, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से और इसमें मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग एट से। तो देखो पहले हम ये वाला फ्रैक्शन लिख लेते हैं सेवन अपॉन एट, ठीक है। चलो अब इसको कन्वर्ट करते हैं, मतलब मल्टीप्लाई करना होगा। किससे मल्टीप्लाई करना होगा बताया था ना, थ्री से। अगर नीचे किया तो ऊपर भी करो, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और यहाँ पे आ जाएगा एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, ठीक। दूसरा फ्रैक्शन क्या है बच्चों देख लीजिए, माइनस फाइव अपॉन थ्री, इसमें हमें किससे मल्टीप्लाई करना होगा इसको सेम करने के लिए, तो एट से। तो देखो एट से अगर नीचे किया तो ऊपर भी कीजिए, तो फाइव एट ज़ा क्या होता है फोर्टी, यानी यहाँ पे आ जाएगा माइनस फोर्टी और थ्री एट ज़ा क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर। तो आप लोग देख सकते हो दोनों के जो डिनोमिनेटर्स हैं वो सेम हो चुके हैं, बराबर। अब हमें क्या करना होगा, इन दोनों के बीच के हमें नंबर्स बताने हैं ना। तो देखो बच्चों ध्यान से सुनना, इन दोनों में से कौन सा नंबर बड़ा होगा। तो देखो ये प्लस में है, ये माइनस में है, तो माइनस वाला बड़ा होता है कि प्लस वाला, प्लस वाला ऑलवेज बड़ा होता है, ठीक है। यानी पहले हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे हम लिखते हैं कि we know that, सबसे पहले हम किसको लिखेंगे, माइनस वाले नंबर यानी कि माइनस फोर्टी को लिखेंगे, ठीक है। इससे बड़ा क्या होगा बच्चों, तो इससे बड़ा आपका हो जाएगा thirty nine, minus thirty nine, फिर इससे बड़ा क्या होगा माइनस थर्टी एट। इसी तरीके से ये आगे बढ़ता जाएगा और कहाँ तक जाएगा, तो पूरा यहाँ तक आएगा, कहाँ तक, ट्वेंटी वन तक, प्लस ट्वेंटी वन तक, ठीक है। देखो इसी तरीके से जब आप आगे बढ़ते जाएंगे तो यहाँ पे लास्ट में आ जाएगा आपका plus twenty one upon, upon बाद में लगाना, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा प्लस ट्वेंटी वन, ठीक है। अगर इसके पीछे की मैं बात करूँ तो देखो क्या आएगा यहाँ पे, यहाँ पे कहीं पे ट्वेंटी आएगा, ठीक, फिर कहीं पे क्या आ जाएगा नाइनटीन, है ना। इसी तरीके से ये आगे जाता जाएगा। देखो बीच के नंबर्स मैंने नहीं लिखे क्योंकि अगर लिखने जाएंगे तो मतलब बहुत बड़ा हो जाएगा, आपको उतना लिखना भी नहीं है, बस आपके समझने के लिए मैंने ये लिखा है, ठीक है। आप ऐसे लिख दोगे ना पता चल जाएगा। ये डॉट का मतलब यही है कि इनके बीच में और भी नंबर्स आने वाले हैं, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं। यहाँ पे देखिएगा सभी के डिनोमिनेटर में हम लिख देते हैं बच्चों ट्वेंटी फोर, तो इसके डिनोमिनेटर में हम लिख देंगे ट्वेंटी फोर, ठीक। और फिर यहाँ पे इसके डिनोमिनेटर में भी आएगा ट्वेंटी फोर, और यहाँ पर भी बच्चों क्या आ जाएगा ट्वेंटी फोर। इसी तरीके से आगे ये जाता जाएगा और कहाँ तक जाएगा, जैसे नाइनटीन के डिनोमिनेटर में ट्वेंटी फोर लिखेंगे, ट्वेंटी के डिनोमिनेटर में भी हम ट्वेंटी फोर लिखेंगे और ट्वेंटी वन के डिनोमिनेटर में भी आएगा ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो ये जो फोर्टी अपॉन ट्वेंटी फोर है ना, ये कहाँ से आया था, यहाँ से आया था। इस, तो इसके प्लेस पे हम लोग क्या लिख सकते हैं बच्चों, माइनस फाइव अपॉन थ्री लिख सकते हैं, ठीक है। फिर इसके आगे क्या है, minus thirty nine upon twenty four which is less than minus thirty eight upon twenty four. फिर क्या आएगा माइनस नहीं, आगे बढ़ते जाइए, यहाँ पे क्या आ जाएगा? नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी फोर, फिर ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी फोर। और ध्यान से देखिएगा ये वाला जो नंबर है ना, ये कहाँ से आया था? यहाँ से आया था, देखो सेवन अपॉन एट से। तो इसके प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं बच्चों? सेवन अपॉन एट लिख करके लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखो ये आपका ये वाला नंबर और दूसरा आपका ये वाला नंबर, मतलब ये वाला, ठीक है। तो देखो इन दोनों नंबर्स के बीच के हमें तीन rational numbers बताने थे ना, तो इसमें देखिएगा तीन rational number उठाइए और लिख दीजिए, ठीक है। तो चलो एक काम करते हैं, इसको, इसको और इसको लिख लेते हैं, है ना। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि hence the three rational numbers between, the three rational numbers between, between कौन कौन से नंबर्स हैं? Minus five upon three and दूसरा सेवन अपॉन एट आर। देखिए क्या क्या हो जाएंगे, कोई भी तीन उठाइए लिख दीजिए। तो हम ये ले लेते हैं minus thirty nine upon thirty eight, फिर उसके बाद ये ले लेते हैं माइनस थर्टी एट नहीं ट्वेंटी फोर, देखो मैं भी क्या लिख रही हूँ, ठीक। दूसरा हम लिख देते हैं माइनस थर्टी एट अपॉन में आ गया ट्वेंटी फोर, और फिर एक और है ना ये लिख देते हैं नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी फोर, ठीक है, यस। तो इस तरीके से आपका ये वाला जो क्वेश्चन था सिक्स सब क्वेश्चन ये भी होता है कंप्लीट, आप लोग देख सकते हैं। सेवेंथ सब क्वेश्चन देखिए बच्चों क्या दिया है यहाँ पे, फाइव अपॉन सेवन और दूसरा नंबर क्या है इलेवन अपॉन सेवन, ठीक है। इनके बीच के हमें तीन rational numbers बताने हैं। तो देखो बच्चों यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम है, यानी आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। We know that, हम एक बात जानते हैं, क्या जानते हैं देखिएगा, फाइव से बड़ा क्या होता है सिक्स होता है, फिर सिक्स से बड़ा सेवन, सेवन से बड़ा एट, एट से बड़ा होगा बच्चों नाइन, नाइन से बड़ा होगा टेन और टेन से बड़ा क्या हो जाएगा इलेवन, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो डिनोमिनेटर में क्या था सेवन ना, तो एक काम करेंगे सभी के डिनोमिनेटर में हम लोग सेवन लिख देंगे इस तरीके से, ठीक। यस, सेवन अपॉन सेवन यहाँ पे आ जाएगा, एट अपॉन सेवन आएगा, फिर यहाँ पे क्या आएगा बच्चों नाइन अपॉन सेवन और फिर यहाँ पे आ जाएगा टेन अपॉन सेवन और क्या आएगा इलेवन अपॉन सेवन, ठीक है। तो देखो इन दोनों नंबर्स के बीच के हमें rational numbers बताने थे ना, कोई भी तीन, तो देखिए हमें कितने rational number मिल गए, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो इसमें से तीन उठाइए और लिख दीजिए और वही आपका क्या हो जाएगा बच्चों फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलो फिर देख लेते हैं, यहाँ पे फाइनली हम इसका आंसर लिख देते हैं। क्या लिखेंगे कि हेंस, ये देखो कैसे ये जा रहा है ना, सही करके लिखूँ क्या, रुको सही से करके लिखती हूँ, ऐसे लग रहा है कि नीचे की तरफ जा रहा है। ये सेवन है, ठीक, अभी भी जा रहा है नहीं, अब ठीक है। यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, hence the three rational numbers between, Numbers between कौन कौन से नंबर्स थे? तो five upon seven and eleven upon seven are कौन कौन से नंबर से देखो, इसमें से कोई भी तीन उठाइए और लिख दीजिए तो फिर हम लिखते हैं सिक्स अपॉन सेवन फिर सेवन अपॉन सेवन लिख देते हैं और एट अपॉन सेवन लिख देते हैं, ठीक? ये तो ये हो गया बच्चों आपका फाइनल आंसर। अब हम लोग चलते हैं आगे और देख लेते हैं फाइनली आपका अंतिम क्वेश्चन है ना? ये आपका लास्ट सवाल है तो थोड़ा मैं इसको इधर लिखना चाहूँगी, लाइन खींच देती हूँ पहले तो, ठीक? ये रहा आपका आठवां सवाल, माइनस थ्री अपॉन फोर और दूसरा नंबर क्या था? ज़ीरो, ठीक? तो दो नंबर्स हमें दिए गए हैं zero and minus three upon four. तो इसको कैसे सॉल्व किया जाए? तो सबसे पहले डिनोमिनेटर को सेम करना होगा, ठीक है? तो देखो बच्चों, आप लोग को एक बात बताती हूँ, जैसे यहाँ पे डिनोमिनेटर में क्या है? फोर, ठीक है? तो इसके डिनोमिनेटर में भी अगर हम फोर लाएं, जैसे कि देखो मैंने यहाँ पे जीरो अपॉन फोर कर दिया और यहाँ पे मैंने लिखा माइनस थ्री अपॉन फोर, ठीक है? तो इन दोनों के बीच में कितने rational numbers आएंगे? हमें कितने चाहिए? हमें तो तीन चाहिए, ठीक है? तो क्या इन दोनों के बीच में तीन rational numbers आ पाएंगे? चलो एक बार चेक करते हैं। तो माइनस थ्री पहले आएगा, फिर उसके बाद माइनस टू आएगा, उसके बाद माइनस वन आएगा, उसके बाद आ जाएगा बच्चों ज़ीरो, ठीक है? हमें कितने rational number चाहिए? तीन। लेकिन यहाँ पे देखो दो ही नंबर्स मिले, ये और ये, है ना? यानी अगर आपने फोर कर दिया डिनोमिनेटर और तब जाके इसको सॉल्व किया तो फिर आपको दो ही rational numbers मिलेंगे, हमें तो तीन चाहिए, मतलब हम ऐसे नहीं कर सकते, यानी कि फोर हमें मतलब फोर लेकर के हम नहीं करेंगे, क्या करेंगे, जो डिनोमिनेटर है ना इसको थोड़ा और हम बड़ा करते हैं, तो फोर से बड़ा क्या हो जाएगा? एट, है ना? तो हम एक काम करेंगे, यहाँ पर एट से मल्टीप्लाई करेंगे और इसमें टू से। तो देखो ये जो ज़ीरो है ना बच्चों, इसमें देखो इसके नीचे कुछ नहीं मतलब क्या है, वन है ना, ज़ीरो के नीचे कुछ नहीं मतलब क्या, वन, ठीक है? तो इसमें हम लोग एट से मल्टीप्लाई कर देंगे ऊपर और नीचे, तो ज़ीरो एट से क्या हो जाएगा ज़ीरो, और वन एट से क्या हो जाएगा बच्चों एट, ठीक है? तो देखो ये वाले फ्रैक्शन को हमने इस तरीके से कन्वर्ट कर दिया। फिर उसके बाद यहाँ पे क्या है, माइनस थ्री अपॉन फोर, तो इसमें हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे। देखो एट करने के लिए क्या करना होगा, टू से हमें मल्टीप्लाई करना होगा ना, ये फोर में, और अगर नीचे किया तो ऊपर भी करेंगे, थ्री टू सा क्या हो जाएगा सिक्स, यानी कि माइनस सिक्स, और नीचे क्या आएगा फोर टू सा एट, ठीक है? तो आप लोग देख सकते हो दोनों ही फ्रैक्शंस हमें मिल चुके हैं, ठीक? तो देखो यहाँ पे छोटा नंबर कौन सा होगा, तो आप लोग जानते ही हो, जैसे ज़ीरो के बाद हमें निगेटिव नंबर्स मिलते हैं, यानी कि निगेटिव नंबर छोटा होगा और तब जाके ज़ीरो आएगा, मतलब ज़ीरो बड़ा होगा, ठीक है? तो देखिएगा हम यहाँ पे लिखेंगे कि we know that, हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि सबसे छोटा यहाँ पे क्या है माइनस सिक्स, फिर उससे बड़ा क्या होगा बच्चों माइनस फाइव, फिर उससे बड़ा क्या होगा माइनस फोर, फिर इससे बड़ा क्या होगा माइनस थ्री, और इससे बड़ा होगा माइनस टू, फिर इससे बड़ा माइनस वन हो जाएगा और इससे बड़ा क्या होगा? ज़ीरो, जो फाइनली यहाँ पर दिया गया है, ठीक है? अब सभी के अपॉन में हम लोग क्या करेंगे? एट लिख देंगे, minus six upon eight, minus five upon eight, फिर माइनस फोर अपॉन एट और यहाँ पे माइनस थ्री अपॉन एट आएगा, फिर यहाँ पे माइनस टू अपॉन एट, उसके बाद से माइनस वन अपॉन एट और लास्ट में आ जाएगा बच्चों ज़ीरो अपॉन एट, ठीक है? यही दोनों नंबर थे ना। अब ध्यान से सुनना मेरी बातों को, ये जो माइनस सिक्स अपॉन एट है ना, ये कहाँ से आया है? यहाँ से आया है, ठीक है? यानी इसके प्लेस पे हम ये लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम लिखेंगे कि देयरफॉर इसके प्लेस पे हम लिख सकते हैं माइनस थ्री अपॉन फोर। उसके बाद ये जो नंबर्स हैं इन्हें तो लिखना ही है, minus five upon eight less than minus four upon eight less than minus three upon eight, फिर लेस देन क्या लिखेंगे बच्चों? माइनस टू अपॉन एट, फिर less than minus one upon eight. और ये जो है ना, ये कहाँ से आया है? तो देखो यहाँ से आया है, यानी कि इसके प्लेस पे हम लिख सकते हैं ज़ीरो, ठीक है? तो दो नंबर्स ये है, एक तो ये और दूसरा ये, ठीक है? तो इन दोनों नंबर्स के बीच के हमें rational numbers बताने थे ना, तो ये देखिए इनके बीच में कई सारे rational numbers हैं, तो इसमें से तीन उठाइए और लिख दीजिए और वही आपका क्या हो जाएगा बच्चों, फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है? तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे कि hence the three rational numbers between the three rational numbers between कौन कौन से नंबर्स हैं? एक तो है minus three upon four and zero are, कोई भी तीन उठाइए और लिख दीजिए। तो चलिए एक काम करते हैं, इसको लिख देते हैं माइनस फाइव अपॉन एट। देखो इसका जो आंसर है ना बच्चों, वो पीछे के आंसर से मैच नहीं किया तो भी आप चिंता मत करना, क्योंकि यहाँ पे जो आंसर है ना वो अलग-अलग हो सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि दो नंबर्स के बीच में बहुत सारे यानी कि अनगिनत rational numbers होते हैं, ठीक है? तो सभी का आंसर अलग-अलग हो सकता है, तो उसके लिए आप लोग चिंता मत कीजिएगा। चलिए अभी लिखते हैं माइनस फाइव अपॉन एट, फिर दूसरा नंबर हम ले लेते हैं, ये ले लेते हैं माइनस थ्री अपॉन एट, और तीसरा नंबर ले लेते हैं माइनस वन अपॉन एट, ठीक है? यस, तो ये हो गया बच्चों आपका फाइनल आंसर, आप देख सकते हो। यहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर एट भी कंप्लीट कर लिया और इसी के साथ ही practice set number twenty three आपका होता है कंप्लीट, ठीक है? तो ऐसे ही करना है हर एक क्वेश्चन को, तो आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। बाकी कुछ भी डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं, और Telegram चैनल से अगर आप सभी लोग नहीं जुड़े हैं तो ज़रूर आप जुड़ जाइएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है? बाकी Class 7th mathematics का कोई भी वीडियो अगर आपको चाहिए तो प्लेलिस्ट में जाओ, वहाँ पर आप जा करके सारे वीडियोज़ को देख सकते हैं, ठीक है? तो चलिए बच्चों आज के लिए बस इतना ही, अभी मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, ओके? चलो गुड बाय एवरीवन।